हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है जीके के क्वेश्चंस कुछ देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लगभग जो है 40 क्वेश्चंस देखने वाले हैं, जो इस तरीके के क्वेश्चंस जो है आपके बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन जो है आपको अगर देखकर या सुनकर याद नहीं हो पाते तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कॉपी और पेन लेकर बैठ जाएं और इनको प्लीज़ लिख लें, ठीक है। तो ये हम बेसिकली सुपरलेटिव्स वाले क्वेश्चन करने वाले हैं, यानी कि जैसे आपको पता होगा कि, कि लार्जेस्ट ये वाली चीज़ कहाँ पर है, ठीक है, और लॉन्गेस्ट कौन सी ये वाली चीज़ है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो एक आध क्वेश्चन कभी ना कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। मतलब जैसे अगर आपके aiims bsc nursing का exam है तो उसमें 10 क्वेश्चन अगर आ रहे हैं तो एक या दो क्वेश्चन आपको इस तरीके के दिख सकते हैं, ठीक है। और जिनका भी जीके का सेक्शन आ रहा है बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम में, उनको इस तरीके के क्वेश्चन मिलेंगे जरूर। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज एंड तक देखना और कोशिश कर लो कि नोट कर लो साथ साथ जैसे जैसे मैं बोलते जा रहा हूँ, ठीक है, ताकि कोई भी पॉइंट आपसे मिस ना हो और आप उसको जो है बाद में एग्जाम से पहले अपना रिवीजन कर सको, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, which of the following is the highest lake in India. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका, अ, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन 2, यानी कि देवातल लेक, ठीक है। और ये आपकी कहां पर है, गढ़वाल हिमालयाज में, यानी कि उत्तराखंड में। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि, अ, जो हाईएस्ट लेक है, यानी कि सबसे ऊंचाई वाली जो लेक है, मतलब सबसे ऊंचाई पर जो लेक है वो कौन सी है आपकी, देवातल लेक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest museum India museum is located in. तो ये आपने क्वेश्चन हो सकता है पहले पढ़ा भी हो। तो इंडिया म्यूजियम, इंडिया म्यूजियम जो है वो आपका सबसे बड़ा म्यूजियम है और ये कहां पर स्थित है आपका, कोलकाता में है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's largest canal dash is located in Rajasthan. तो ये सभी को पता होगा, ठीक है। इसका नाम क्या है, इंदिरा गांधी कैनाल। तो ये नाम आपको याद रखना है कि इंदिरा गांधी कैनाल जो है इंडिया का सबसे बड़ा कैनाल है और ये राजस्थान में लोकेटेड है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the highest peak in India. तो इनमें से जो है सबसे, अ, ऊंची जो है चोटी कौन सी है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कंचनजंगा, ठीक है। तो ऑप्शन 4 जो इसका करेक्ट आंसर है, कंचनजंगा जो है कि आपकी हाईएस्ट पीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mahatma Gandhi Setu is the longest river bridge in India, it was located in. तो महात्मा गांधी सेतु आपका कहां पर है, ये पटना में स्थित है, ठीक है, और ये लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the largest zoo in India. तो सबसे बड़ा जू जो है इंडिया में वो कौन सा है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, यानी कि अलीपुर जूलॉजिकल गार्डन। और ये कहां पर है ये भी देख लो, ये आपका, अ, कोलकाता वेस्ट बंगाल में स्थित है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि ये आपके देखो बीएससी नर्सिंग का एग्जाम देने जा रहे हो तो ये क्वेश्चन आपका जूलॉजी वाले यानी कि, अ, बायोलॉजी वाले पार्ट से भी लिंक रखता है, ठीक है। साइंस वाला क्वेश्चन भी हो गया, जीके का भी हो गया, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखना कि सबसे बड़ा जू जो है इंडिया में कौन सा है, अलीपुर जूलॉजिकल गार्डन, और कहां पर है आपका, कोलकाता में है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following state has the lowest population तो इन सब स्टेट में कौन सी स्टेट है जिसकी लोएस्ट पॉपुलेशन है, इसका करेक्ट आंसर रहेगा सिक्किम। ठीक है? तो सिक्किम में सबसे कम पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा कहाँ पर है आपकी? उत्तर प्रदेश में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the largest state in terms of area तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, ठीक है? राजस्थान जो है वो लार्जेस्ट स्टेट है आपकी टर्म्स ऑफ़ एरिया में। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो आपका एबीवीएमयू के एंट्रेंस एग्ज़ाम में भी पूछा गया था लार्जेस्ट स्टेट के बेसिस पर, ठीक है? आपको ऑप्शन दिए थे और छाटना था कि लार्जेस्ट स्टेट इनमें से कौन सी है। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? राजस्थान, यानी कि राजस्थान जो आपकी लार्जेस्ट स्टेट है इन टर्म्स ऑफ़ एरिया फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है is the longest road in India तो कौन सी रोड है भाई? ग्रांड ट्रंक रोड जिसे हम जीटी रोड भी बोलते हैं, ठीक है? तो ये क्वेश्चन आप ध्यान रखना कि जीटी रोड जो है वो सबसे बड़ी रोड है इंडिया की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the tallest statue in India तो इनमें से कौन सा टॉलेस्ट स्टैचू है? तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन टू यानी कि स्टैचू ऑफ़ गोमतेश्वर, ठीक है? तो गोमतेश्वर जो है स्टैचू ऑफ़ गोमतेश्वर, ये आपका टॉलेस्ट स्टैचू है इंडिया में। ओके अभी ये क्वेश्चन मुझे श्योर नहीं लग रहा है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है जो आपका अभी नया बना था जो सर मतलब स्टैचू ऑफ़ यूनिटी है, शायद वो वाला है, ठीक है, ये शायद ऑप्शन में नहीं दिया है तो एक बार मैं उसको कंफर्म कर लूँगा और कोई भी डाउट होगा तो मैं कमेंट सेक्शन में आपको ज़रूर बता दूँगा, ठीक है। तो आप भी एक बार चेक कर लेना कि टॉलेस्ट स्टैचू कौन सा है, स्टैचू ऑफ़ यूनिटी है या जो यहाँ पर लिखा हो। सकता है कि ओल्ड इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हो, लेकिन मेरे को लगता है कि स्टैचू ऑफ़ यूनिटी जो है वो टॉलेस्ट स्टैचू है, ठीक है। अब नेक्स्ट दस क्वेश्चन करते हैं हम तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following is highest gallantry award gallantry award यानी कि मतलब होता है जो कि आपके डिफेंस वगैरह में दिया जाता है, यानी कि लड़ाई के लिए जो आपको पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन सेकंड यानी कि परमवीर चक्र। तो परमवीर चक्र जो है उसकी सबसे ज्यादा वैल्यू है और ये हाईएस्ट आपका गैलेंट्री अवार्ड है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is highest dam in India ये डैम वाले क्वेश्चंस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनको अच्छे से ध्यान रखना कि हाईएस्ट कौन सा है, लार्जेस्ट कौन सा है, तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखना, ठीक है। ये लॉन्गेस्ट कौन सा है, तो ये आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर जो जाएगा ऑप्शन फोर यानी कि टिहरी डैम, और ये सभी को पता होगा कि उत्तराखंड में है, ठीक है। और ये भागीरथी रिवर के ऊपर बना है। भाई ये रिवर भी देख लेना कि कौन सा डैम जो है कौन सी रिवर के ऊपर बना हुआ है। ये इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं कि सरदार सरोवर डैम जो है वो किस रिवर पे बना है, भागीरथ किस पे बना है, हीराकुड किस पे बना है, टिहरी किस पे बना है, तो ठीक है, भागीरथ नहीं सॉरी बगलीहार, ठीक है। तो ये सारे जो डैम्स हैं जो इंपॉर्टेंट है ना, इंपॉर्टेंट डैम्स की आप रिवर देख लेना कि वो किस किस रिवर के ऊपर बनाए गए हैं, तो उस पर क्वेश्चन कई बार पूछ ले जाते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the longest river in India तो इसमें से सबसे लंबी रिवर कौन सी, सभी को पता है गंगा रिवर जो है वो आपकी सबसे लॉन्गेस्ट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following cities most populated city, तो most populated most populated city कौन सी आपकी, मुंबई है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है largest public sector bank in India is, तो ठीक है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के आपका लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर बैंक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is largest desert in India, ये सभी को पता होगा, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो इसका ऑप्शन फर्स्ट जो यानी कि थार डेजर्ट जो है वो आपका लार्जेस्ट डेजर्ट है, कहां पर, इंडिया में।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is fastest train in India ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन थर्ड यानी कि शताब्दी एक्सप्रेस। ओके, आ, ये इन्फॉर्मेशन भी हो सकता है थोड़ी ओल्ड हो, इसको भी एक बार रीचेक कर लेना क्योंकि अभी काफी सारी मतलब जो है नई ट्रेन आ गई जिनमें इंप्रूवमेंट हो चुका है, तो अब शायद मेरे हिसाब से शताब्दी नहीं होगी, तो आप इस, एक बार इसको रीचेक कर लेना। अगर आपको करेक्ट आंसर पता चल जाए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्योंकि आप जब आप ढूंढोगे ना तो वो चीज आपको ध्यान भी रहेगी, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is largest state population wise. ये सभी को पता होगा, इसका आंसर उत्तर प्रदेश है, मैंने अभी बताया था। तो पॉपुलेशन वाइज आपकी लार्जेस्ट स्टेट उत्तर प्रदेश है और एरिया वाइज जो है वो आपकी कौन सी है, राजस्थान है, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है Birla planetarium is the largest planetarium in India located in, तो ये कहां पर है आपका, कोलकाता में है, ठीक है। और इसको जो है हम तारामंडल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, प्लेनेटरी, प्लेनेटेरियम जो है। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is longest highway, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है नेशनल हाईवे सेवन, जो कि आपका वाराणसी से कन्याकुमारी के बीच में है, ठीक है। तो एन एच सेवन आपको ध्यान रखना है, सबसे लंबा हाईवे है, ठीक है, नेशनल हाईवे सेवन। यहाँ पे हमने ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं, अब नेक्स्ट टेन क्वेश्चंस करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें the first female president of our country was, तो कौन है भाई फीमेल प्रेसिडेंट, कौन थी भाई? आ, इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन थर्ड यानी कि प्रतिभा पाटिल, ठीक है। और ये भी ध्यान रखना कि प्रतिभा पाटिल जी जो थी वो ट्वेल्थ प्रेसिडेंट थी इंडिया की 2007 से 2012 के बीच में। आगे बात समझ में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the first chief justice of India, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन फोर यानी कि हरिलाल जे कानिया, ठीक है। तो first chief justice of India, CJI भी बोलते हैं इसको शॉर्ट में, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को। तो first chief justice of India कौन थे हमारे, हरिलाल जे कानिया, ठीक है, ये ध्यान रखना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the first president of India was, ये सभी को पता होना चाहिए, नहीं भी पता है तो देख लो, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the first female prime minister of India, ये भी सबको पता होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन टू यानी कि इंदिरा गांधी, ठीक है। तो इंदिरा गांधी जो थी वो कौन थी, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थी इंडिया की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the first chairman of finance commission of India was, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आया हूं, ठीक है। तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं आपको प्रिपरेशन करवाने की, जो भी बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम की कर रहे हैं, तो प्लीज मेरे को जरूर फॉलो करना, अपनी जो अप, अपनी जो मेहनत कर रहे हो वो करते रहो, लेकिन जो मैं दे रहा हूं उसको जरूर कर लेना, ठीक है। तो फाइनेंस कमीशन, कमीशन ऑफ इंडिया जो है उसकी फर्स्ट चेयरमैन, मतलब उसके फर्स्ट चेयरमैन कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू यानी कि केसी नियोगी, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि who was the first female जज in supreme court, supreme court of India, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन फर्स्ट यानी कि एम एस फातिमा बीबी। तो ये ध्यान रखना आपको, एम एस फातिमा बीबी जो थी वो कौन थी, फर्स्ट फीमेल जज थी, कहां पर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है who was elected as the first vice president of India. ये भी सभी को पता होगा, इनके ही डे पर हम क्या बनाते हैं, डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो है इन्हीं के डे पर हम क्या बनाते हैं, टीचर्स डे मनाते हैं, ठीक है, 5 सितंबर को। तो ये भी ध्यान रखना है आपको कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है, डॉक्टर एस राधाकृष्णन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the first chief election commissioner of our country, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सुकुमार सेन जो है ये इनका नाम है। तो सुकुमार सेन कौन था, फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे हमारे कंट्री यानी कि इंडिया के। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the first female chief minister of India was, ये भी बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है, ठीक है, जो भी आपके नेशनल लेवल के स्टेट लेवल के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं तो उनमें कई बार जो ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन फर्स्ट यानी कि सुचेता कृपलानी, ठीक है। फिर हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज का, who was elected as a prime minister of India. तो इनमें से फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन है भाई, जवाहरलाल नेहरू। ये क्वेश्चन भी आपको पता होता है, पता होगा, लेकिन जिसको नहीं भी होता है, थोड़ा बहुत डाउट भी होता है ना, तो वो भी मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिया, क्योंकि आपका एक बार रिवीजन भी हो गया अगर आपको कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर ईजी लगे तो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चंस हमने डिस्कस करे, अ, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसने भी वीडियो एंड तक देखी उन सभी का thank you, और ये आपके लिए मतलब बेनिफिशियल है। और बस आप मेरे को इसी तरीके से फॉलो करते रहिए, जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो अगर आप बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो, ठीक है। तो जो भी मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, प्लीज उसको एक बार एंड तक देख ही लिया करो, भले ही नोट्स मत बनाओ, ठीक है, नोट्स नहीं बनाने मत बनाओ, लेकिन एक बार देख लोगे ना वो चीज दिमाग में बैठ जाती है, तो जब एग्जाम में आती है तो वो आपको स्ट्राइक कर जाती है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, जो भी आपके नर्सिंग बीएससी नर्सिंग के एक्सपीरियंस है उनके साथ। और कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.